भारत देश में बहुजनों के नायक कहे जाने वाले कांशीराम साहब का आज 89 जन्म दिवस है। 15 मार्च 1934 को उनका जन्म पंजाब में हुआ था। आज पूरे देश भर में उनके समर्थक और बहुजन समाज जन्म दिवस के रूप में बड़े हर्ष उल्लास साथ मना रहे हैं। इसके लिए जगह जगह कार्यक्रम का आयोजन भी चल रहा है। कांशीराम साहब ने सरकारी नौकरी से इस्तीफा देने के बाद भारतीय वर्ण व्यवस्था में बहुजनों की राजनीति और एकीकरण तथा उनके उत्थान के लिए विभिन्न प्रकार के कार्य किए। फिर DS4 दलित शोषित संघर्ष समिति का गठन किया था। 1971 में उन्होंने अखिल भारतीय पिछड़ा और अल्पसंख्यक समुदाय के कर्मचारियों के लिए एक महासंघ बामसेफ का निर्माण किया और 1984 में बहुजन समाज पार्टी का गठन करने के बाद पूरे देश भर में घूम घूम करके लोगों को अपने द्वारा बनाए गए पार्टी बसपा के साथ जोड़ने का कार्य करते रहे। आज पूरे देश भर में कांशीराम साहब द्वारा बनाए गए बहुजन समाज पार्टी तीसरा बड़ा राष्ट्रीय पार्टी के रूप में जानी जाती है। कांशीराम साहब अपने युवा अवस्था में पुणे के अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला में एक शोधकर्ता के रूप में सेवा दे रहे थे। उन दिनों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखी गई किताब एनिहिलेशन ऑफ कास्ट को पढ़ने के बाद सरकारी नौकरी से उन्होंने इस्तीफा दे दिया और साइकिल से पूरे देश भर में यात्रा करके लोगों को जागृत करने का कार्य करते रहे। कांशीराम ने सबसे पहले बामसेफ के माध्यम से शहरी क्षेत्रों में रहने वाले पढ़े लिखे कामगार और नौकरी पेशा लोगों को इकट्ठा किया। फिर धीरे धीरे राजनीतिक सक्रियता बढ़ाई। 1984 में कांशीराम साहब ने सबसे पहले छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा था। बाद में उनका संघर्ष उत्तर प्रदेश में सफल हुआ और मायावती के नेतृत्व में बहुजन समाज पार्टी एक बड़ी पार्टी के रूप में उभर करके सामने आई। आज पूरे देश भर में यह पार्टी अपने अधिकार और हक के लिए लड़ रही है। 1982 में कांशीराम द्वारा लिखी गई एक किताब द चमचा युग काफी लोकप्रिय हुआ था। इस किताब में उन्होंने दलित नेता जगजीवन राम, रामविलास पासवान और रामदास अठावले का वर्णन करते हुए उनके लिए चमचा शब्द का इस्तेमाल किया था, जिसका उस समय काफी विरोध भी हुई और इसी किताब की वजह से कांशीराम पूरे देश भर में लोकप्रिय हुए। उसके बाद उनके द्वारा बनाई गई बसपा पार्टी अच्छा प्रदर्शन करने लगी। 1991 में कांशीराम और मुलायम सिंह के बीच में राजनीतिक गठबंधन हुए थे और कांशीराम ने इटावा से चुनाव लड़कर अपने निकटतम भाजपा के प्रतिद्वंदी को 20,000 मतों से हराया था। पहली बार लोकसभा में चुनकर गए और दूसरी बार 1996 में होशियारपुर से 11वीं लोकसभा का चुनाव जीते थे। इसके बाद स्वास्थ्य खराब होने के कारण से 2001 में उन्होंने सार्वजनिक रूप से कुमारी मायावती को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया और 9 अक्टूबर 2006 को इस दुनिया से अलविदा हो गए थे। आज पूरा देश कांशीराम साहब को दलितों के मसीहा और बहुजनों के महानायक के रूप में जानती है। अपनी मृत्यु के कुछ दिन पहले ही 14 अक्टूबर 2006 को डॉक्टर अंबेडकर के धर्म परिवर्तन की 50वीं वर्षगांठ पर कांशीराम ने बौद्ध धर्म अपनाने की मंशा जाहिर की थी, किंतु उसके पहले ही 9 अक्टूबर 2006 को उनका निधन हो गया। कांशीराम साहब द्वारा कही गई एक बात बहुजन समाज को एकीकृत करने के लिए बड़ा योगदान दिया। उन्होंने कहा था, मुर्दा लोग मिशन नहीं चलाते और जिंदा लोग मिशन रुकने नहीं देते। उनके द्वारा कही गई यह लाइन आज उनके मानने वाले लोगों में हर समय ऊर्जा भरने का काम कर रही है। आज पूरे देश भर में अधिकांश विधानसभा क्षेत्रों में कांशीराम साहब का जन्म दिवस बड़े ही हर्षोल्लास साथ मनाई जा रही है। यहाँ पर मैं आपको सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला के सारंगढ़ से लगे हुए छींद गांव में चल रहे कार्यक्रम की कुछ झलकियां दिखा रहे हैं।